Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे Asian Paints लिमिटेड के एनालिसिस करेंगे और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं नेक्स्ट वीक में प्लस मंडे को जब मार्केट ओपन होगा तो किस तरीके से अपना प्राइस एक्शन पैटर्न दिखाएगा और इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स कैसे रहने वाले हैं। यहाँ पे आ, अगर आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट मिला था हम लोगों को। इसके ऊपर हम लोग को एक ब्रेकआउट मिल गया था, लेकिन इसके ऊपर सस्टेन नहीं हो पाया और ये नीचे की ओर फॉल हो गया। लेकिन कल के दिन हम लोगों ने जैसा एनालाइज किया था, फ्राइडे को हम लोग को ये वाला लेवल देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो इसने इस यहाँ पे गैप अप ओपनिंग के बाद इस लेवल को रिटेस्ट किया और फिर से क्लोजिंग हम लोग को ऊपर की ओर दिया है। कहीं ना कहीं अगर देखेंगे तो इस रैली का जो ये पॉइंट है ये अप्रॉक्स सिक्सटी परसेंट के आसपास होगा। तो ये जो पॉइंट है यहाँ से एक रिवर्सल का लास्ट चांस होता है, लास्ट होप होता है। टेक्निकली इसको यहाँ से रिवर्स कर जाना चाहिए, अदरवाइज अगर इसको ब्रेक करता है तो जहाँ से ये रैली स्टार्ट हुआ है, ठीक है, उस सपोर्ट जोन में ये जाके फिर से सपोर्ट लेके फिर से ये प्राइस एक्शन पैटर्न बनाता है, राइट। तो यहाँ से एक रिवर्सल हम लोग को देखने को मिल रहा है, क्लोजिंग हम लोग को अच्छी देखने को मिली है। तो एक यहाँ पे होप नज़र आ रहा है कि ये हो सकता है कि आने वाले समय में फिर से ये जो ब्रेकआउट हुआ था, ठीक है, इसके ऊपर निकलने की कोशिश करे और हम लोग को यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से ये चैनल पैटर्न में ये ट्रेड कर रहा था। अब इस चैनल पैटर्न से ये हो सकता है यहाँ पे फिर से ऊपर निकलने की कोशिश करे एंड यहाँ पे फिर से ब्रेकआउट दे। लेकिन जिस तरीके से हम लोग को यहाँ पे ये क्लोजिंग मिला है, ये कैंडल देखने को मिला है, राइट। अगर ये ऊपर वाला पार्ट है तो अगर ये यहाँ पे अब नीचे टच करके ऊपर की ओर जाना चाहिए, तो ये इस बार अगर राइट नहीं होता और यहाँ से ब्रेकआउट देने की कोशिश करता है तो मोस्ट प्रॉब्ली ये ऊपर की ओर निकलने की कोशिश करेगा और ऊपर वाले जो लेवल्स हैं उन्हें दिखाने की कोशिश कर सकता है। अभी हम लोग क्या करते हैं, मंथली टाइम फ्रेम पे डायरेक्टली जाते हैं और इस मंथ का कैंडल किस तरीके से फॉर्म हो रहा है उसको देखने की कोशिश करते हैं। मंथली टाइम फ्रेम पे अगर आप देखेंगे तो लास्ट मंथ में बहुत ही अच्छा यहाँ पे कैंडल का फॉर्मेशन हुआ था। क्यों ऐसा हुआ था? क्योंकि अगर देखेंगे तो पिछले एक, दो, तीन, चार और इस मंथ को अगर हम लोग काउंट कर ले तो पाँच महीने से इसी जोन में ये ट्रेड कर रहा था और इस जोन के बाहर नहीं निकल पा रहा था। तो फर्स्ट पॉइंट ये हो जाएगा यहाँ पे कि पाँच महीने बाद एक अच्छा कैंडल हम लोग को क्लोजिंग मिला। सेकेंड पॉइंट हमारे पास स्ट्रॉन्ग ये है कि अभी जो कैंडल की फॉर्मेशन हो रही है अगर देखेंगे तो पहले बायर्स ने ज़रूर यहाँ पे ट्राई किया है, फिर सेलर्स ने ट्राई किया है, ठीक है। तो बायर्स और सेलर्स दोनों ट्राई कर रहे हैं यहाँ पे। तो जब सेलर्स ने यहाँ पे ट्राई कर लिया, अगर बायर्स फिर से इसको अपने हाई के आसपास लेके आते हैं, मतलब सेलर्स को कहीं ना कहीं डिफीट कर रहे हैं। और अगर पिछले महीने कैंडल देखेंगे तो ये छोटा कैंडल है इस तरीके से, तो अगर इस बार ग्रीन कैंडल बनने की फॉर्मेशन होता है तो थोड़ा बड़ा कैंडल बन सकता है। एंड चूंकि अभी अगर मंथली टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो हमारा जो रेजिस्टेंस लेवल है वो थर्टी फोर हंड्रेड के आसपास है, तो ये दूर है। तो अगर थर्टी फोर हंड्रेड के आसपास है तो ये कैंडल थोड़ा बड़ा बन सकता है, थर्टी फोर हंड्रेड के आसपास तक का बन सकता है। तो अगर ये अपना हाई ब्रेक करता है इसी मंथ में तो हम लोग को ऊपर के लेवल्स यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। नीचे की बात करेंगे, अगर अगेन यहाँ पे थोड़ी सी भी सेलिंग आती है और ये अपना लो को ब्रेक करता है तो हो सकता है ये नीचे वाला जो ट्रेंड लाइन है इसको एक बार रिटेस्ट करे, क्योंकि अगर इसको रिटेस्ट करने आएगा तो ये दो तीन पॉइंट एक साथ में यहाँ पे मैच होंगे। तो अगर ये मैच होते हैं तो यहाँ पे सपोर्ट लेने के फिर से चांसेस बढ़ सकते हैं और हो सकता है फिर से इसी तरीके से इसी चैनल पैटर्न में ये कंटिन्यू करें।
वीकली टाइम फ्रेम पे हम चलते हैं और अगर आप इसको वीकली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लास्ट वीक में बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट कैंडल हम लोग को देखने को मिला था, ठीक है। और ये ब्रेकआउट कैंडल इस इनसाइड कैंडल के बाद देखने को मिला था, तो यहाँ पे ज़्यादा ये चांस था कि यहाँ से ब्रेकआउट देखिए एक और ग्रीन कैंडल यहाँ पे बनाए, लेकिन लास्ट लास्ट में यहाँ पे सेलिंग आ गया और ये इस तरीके से क्लोजिंग दे दिया है, ठीक है। तो अभी हम लोग का जिस तरीके से क्लोज मिला है यहाँ पे अगेन एक इनडिसिसिव कैंडल बना दिया है, बड़ा कैंडल, ये इस तरह का कोई कैंडल यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहा है, लेकिन अच्छी बात है ग्रीन कैंडल के बाद देखने को मिला है। तो यहाँ पे हम लोग कम से कम यहाँ पे 3100 का एक लेवल है, क्योंकि अगर लास्ट टाइम अगर आपने इस जो वन आवर टाइम फ्रेम पे जो प्राइस एक्शन पैटर्न बना है अगर उसका एसएल लगा के ट्रेड किया हुआ तो हो सकता है एसएल हिट हो गया हो। फिर से एंट्री लेने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसको रुकने देंगे। ये जो ये हाई बना है 3100 के आसपास, यहाँ पे कोई स्विंग मिलता है तो इसका एसएल लगा के हम लोग ऊपर की फिर प्लानिंग मैं करूँगा, ठीक है। आपको अपने फाइनल डिसीजन के बाद ही कोई भी एनालिसिस ले कर, डिसीजन लेना है। अभी हम लोग वन आवर टाइम फ्रेम पे आ गए हैं। वन आवर टाइम फ्रेम पे इसको देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये ट्रेंड लाइन हम लोग यहाँ पे, ठीक है, ओके। तो वन आवर टाइम फ्रेम पे इस तरीके से यहाँ पे है। अभी हम लोग क्या करते हैं, ये देखेंगे आप इस तरीके से एक जोन यहाँ पे इसने बनाया था 3060 और यहाँ पे 3140, इसी लेवल से ये बार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा था, लेकिन लास्ट में यहाँ पे ओपनिंग के बाद डायरेक्टली नीचे आ गया और इस जोन से जाके इसने फिर सपोर्ट लिया, ठीक है। अब सपोर्ट लेके इसके आसपास जाके जब ट्रेड कर रहा है तो जब ये इस लेवल से फिर से ऊपर जाएगा 3060 या फिर थोड़ा जस्ट इसके ऊपर से यहाँ पे इसको रेजिस्टेंस मिलना चाहिए टेक्निकली, एंड रेजिस्टेंस मिलेगा तो ये नीचे आएगा और इस जोन में थोड़ा टाइम स्पेंड करके अगर ब्रेकआउट दे रहा होगा तो ये होपफुली फिर ये यहाँ पे 3100 से लेके 3120 वाले जोन में जाके हिट करने की कोशिश करेगा। एंड यहाँ पे रुकने के बाद अगर कोई लास्ट स्विंग बनाता है और यहाँ पे हम लोग को कोई ट्रेंड लाइन मिल जाती है, ठीक है, और ट्रेंड लाइन पे कोई सपोर्ट मिलता है तो हम लोग यहाँ पे इसके बारे में सोच सकते हैं। और यहाँ पे अगर सोच रहे होंगे तो हमारा एसएल काफ़ी छोटा हो जाएगा और इसके साथ हमारा जो टारगेट है ऊपर की ओर अच्छा टारगेट हम लोग के लिए है 3200, 3300, 3400 का, उसके बारे में सोच सकते हैं। नो डाउट हमारा यहाँ पे एसएल हिट हुआ होगा, ठीक है, तो एक एसएल यहाँ गया तो यहाँ पे सेकेंड ट्राई करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे फिर से इसके ऊपर निकलने के चांस है। तो अगर ये हमारा यहाँ पे हिट होता है टारगेट तो हमारा जो भी एसएल हिट हुआ है वो हम लोग को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको अपनी फाइनल एनालिसिस के बाद में ही कोई भी डिसीजन लेना है। और मंडे की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है, तो मंडे की बात करेंगे तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पहले नाइन को ये पहले हाफ एंड डे में इसने फॉल हुआ है और उसके बाद वी टाइप रिकवरी किया है, ठीक है। जब भी वी टाइप रिकवरी यहाँ पे होता है तो शेयर अपने हाई के आसपास जाके क्या करता है, रेजिस्टेंस लेता है या फिर ऊपर से नीचे आता है तो इन लेवल्स के आसपास सपोर्ट लेता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ओपनिंग के बाद, ठीक है, ये थोड़ा सा और नीचे आके इस तरीके से फिर से निकलता है तो यहाँ पे हम लोग को एक और यहाँ पे रिसेंट जैसा कि हमने बात किया 3060 का लेवल है, यहाँ से हम लोग को रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। हो सकता है यहाँ से नीचे ना जाए तो, तो यहाँ से ओपनिंग के बाद 3060 जैसे ही टच करेगा यहाँ पे थोड़ा सेलिंग आएगा और यहाँ पे थोड़ा सा रुकने के बाद दो चार कैंडल बनाने के बाद फिर से जब निकलेगा तब हम लोग को 3080 का टारगेट एंड 3100 के आसपास का ऊपर की ओर टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर नीचे की ओर थ्री ज़ीरो सिक्स ज़ीरो से सेलिंग हो रहा होगा, ठीक है। तो ये नीचे की ओर लगभग लगभग अपना ये जो अभी जिस लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है थ्री ज़ीरो फोर ज़ीरो, इसके बीच में रुकने की कोशिश करेगा एंड यहाँ पे टाइम स्पेंड करने की कोशिश करेगा। बायर्स कोशिश करेंगे कि इसी लेवल में ये होल्ड करें और यहाँ से फिर से ब्रेकआउट देने की कोशिश करें, ठीक है। अगर और नीचे आता है तो थ्री ज़ीरो टू ज़ीरो से ये यहाँ पे इस तरीके से रिटर्न हो सकता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा, पसंद आएगी लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.